Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पर गहरी पकड़ और खास नजर रखते हैं। और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में और खासकर भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
कुछ चीजें इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे जो हो रही हैं, एक तो पुतिन साहब का जो दौरा चाइना का है वो बड़ा सिग्निफिकेंट है।
जी। हुँ।
फिर उसके बाद Bharat ने ईरान के साथ जो बंदरगाह की वहां पे सी पोर्ट की डील की है, उस पे अमेरिका जो है वो परेशान है। लेकिन अभी तक उन्होंने को वाजे, Bharat ने उसको सीरियस नहीं लिया। इन्होंने कहा हम सैंक्शंस लगाएंगे, तो लगा लो सैंक्शंस भी। आप किस चीज पे सैंक्शंस लगाओगे? आपकी सैंक्शंस कहीं कभी आज तक कहीं काम की है? मेरी अमेरिकन भाईजान से ये क्वेश्चन है। आपने रशिया पे सैंक्शंस लगाई थी, वो अमीर तरीन हो गया। अब आप Bharat पे सैंक्शन लगाओगे, वो वो भी तरीन अमीर तरीन हो जाएगा। वो पहले ही तरक्कियों में है। बल्कि मैं सबसे बड़ी बात है, ये बड़े वसूख से ये कहूंगा, आज अगर तंग करोगे अपना वाशिंगटन डीसी भी खराब कर लोगे। वाशिंगटन डीसी को चलाने वाले सारे भारतीय हैं। माइक्रोसॉफ्ट, गूगल के बगैर आप दो घंटे गुजार लोगे? आप सोचना चाहिए ना। बाइडन चाचा बाइडन जो है खुद तो बेचारा परेशान रहता है, उसको तो दवाइयां दे के स्टेज पे चढ़ाते हैं। ये पीछे जो हमारे भाई ओबामा है, उन्होंने किसी बच्चे को कहा है यार कि India को मैसेज भेजो, हम सैंक्शन लगा लगा लो यार, पहले रशिया पे जो तुम्हारी सैंक्शंस काम कर रही है।
लेकिन सर डॉक्टर जयशंकर ने काफ़ी सख्ती से जवाब दिया उनको।
दिया जवाब उन्होंने, देना ही था जवाब उन्होंने, उनकी सेहत पे क्या असर है? उन्होंने देखें इस वक्त ब्लॉक चेंज हो रहे हैं, बड़ा क्रूशल टाइम के ऊपर जाके मिनिस्टर ने ईरान के अंदर डील साइन की है इलेक्शन के दौरान।
हुँ।
आफरीन है उनपे, इतना सीरियस मैटर था, लेकिन उन्होंने साइन करनी थी। उसकी वजह यह है श्रीलंका के अंदर जब चाइना जाके अपनी पोर्ट को एक्सपेंड करेगा, जब उनके शिप जाएंगे वहां पे, Bharat के सारे एटमी तनसीबात के ऊपर नजर रखेंगे, तो जाहिर है उसके बाद जो है Bharat अपने मसल नहीं फ्लेक्स करेगा। उन्होंने किया और अब अब बल्कि उसमें सबसे बड़ी बात एक और है, चाइना को डायरेक्ट थ्रेट है। उसकी वजह यह है इस इस बंदरगाह की वजह से, ये जो अभी उन्होंने नया कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। आपकी जो ग्वादर है वैसे भी वो कामयाब नहीं है बिल्कुल। आपको पता होना चाहिए कि पिछले साल 2023 में सिर्फ 17 शिप्स आए हैं वहां पे, सतारह वन सेवन शिप्स आए हैं। पहले भी खसारा है, ग्वादर में चाइना परेशान है। एक तो आपने वहां से पिज्जे बनाए, आपने आपने लूटा उनको, आपने कपड़े उतारे चाइनीज को, फिर उनके शहरियों को मारा, आपने हिफाजत उनकी नहीं की, और उसके बाद वो सी पोर्ट कामयाब नहीं है। सिर्फ सतारह इस वक्त चार पांच के करीब सी पोर्ट्स हैं, चार हैं मेरा ख्याल है जो चाइना ऑपरेट कर रहा है इस रीजन के अंदर, कुछ अफ्रीका में है, कुछ श्रीलंका में, इस तरह। उसमें सबसे ज्यादा नाकाम जो है वो आपकी ग्वादर है। सिर्फ सतारह शिप आए हैं 2023 में, गूगल करके देख लें आप। तो वो जो सतारह आए थे वो भी नहीं अब आएंगे। उसकी वजह यह है कि अब वो बहुत बड़ी शिप जो है, बहुत बड़ी सी पोर्ट बना रहा है Bharat. दूसरा उसमें सबसे बड़ी सिग्निफिकेंट बात यह है कि जो भाईजान अमेरिकन परेशान क्यों है उस सी पोर्ट की वजह से, उसकी वजह यह है कि वो इस वक्त तीन चीज, Bharat जो है वो रशिया के साथ सीधा ट्रेड करेगा और जो बाल्टिक स्टेट्स होंगी वहां से सी पोर्ट्स, और अमेरिका जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं कंप्लीटली कट ऑफ हो जाएंगे, वो सेल्फ सस्टेन हो जाएंगे। दो कंट्री आपस में डायरेक्ट अगर ट्रेड करें उन्हें बाहर की चीजों की जरूरत नहीं रहेगी। इस वक्त अमेरिका को सबसे बड़ी जो थ्रेट है, जो पुतिन साहब गए हैं चाइना, सबसे बड़ी थ्रेट ये है, एक तो वो डॉलर के खिलाफ ब्रिक्स को स्ट्रॉन्ग करेंगे, एक नई करेंसी बनाने के बारे में सोच रहे हैं और नया इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, पेमेंट सिस्टम बनाने के बारे में सोच रहे हैं कि किस तरीके से पूरा वेस्टर्न सिस्टम जो है उसको कट ऑफ कर दिया। ये दोनों मिलकर सोच रहे हैं, चाइना और रशिया। और इसी वजह यहाँ पे ये सारे लोग तो खैर नशा करके फिर रहे हैं अमेरिकन, तो इनको कोई पता ही नहीं कि हो क्या रहा है, बिल्कुल कोई पता नहीं इनको, बिल्कुल इनको देख गाजा के अंदर देख लें आप, इसकी सबसे बड़ी अलामत यह है। पिछले हफ्ते इन्होंने कहा है जी कि हम असला बंद कर देंगे, साथ ही तीन चार दिन के बाद फिर खोल दिए, खोल कर दिए। अब कहते क्या है, कहते हैं हम हम टैंकों के असला दे रहे हैं, कहते हैं हम चाहते हैं टैंकों से मार लो फलस्तीनियों को, जहाजों से ना मारो। ये इनकी पॉलिसी है अमेरिकन की। तो अगर इस तरह करें,
सर हमारी तरफ सर हमारी तरफ तो अफगानिस्तान बॉर्डर पे भी दो चार दिन से जो है वो मुसलसल लड़ाई जो है वो बढ़ चुकी है। ये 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 न्यूज़ भी आ रही है।
लड़ाई रुकी कब थी लड़ाई आपके नोट बढ़ेगी वो जाहिर है, जब आप कमजोर होंगे, जब स्टेट कमजोर नजर आएगी तो बाहर से लोग हमले करेंगे।
नहीं रुकी नहीं, बढ़ चुकी है अब तो। और
स्टेट से नौ मई वालों को, लोगों को सजा नहीं दी जा सकी। आपके स्टेट का गिरबान रोजाना अली अमीन गंडापुर जो है केपी के, के जो चीफ मिनिस्टर, रोजाना आपका गिरबान पकड़ते हैं आपकी स्टेट का डेली बेस पे, आप उसका कोई जवाब नहीं दे पाते। आप खान साहब डेली बेस पे आपकी स्टेट का गिरबान पकड़ते हैं, खान साहब डेली बेस पे आपकी स्टेट को 1971 याद कराते हैं, खान साहब डेली बेस पे अपने आप को मुजीबुर रहमान बना लेते हैं। आपकी स्टेट उसको कंट्रोल कर चुकी, कर सकी? खान साहब ने, मैं कल हैरान हो गया था, खान साहब के खैर अंदर घर में भी झगड़े शुरू हो चुके हैं। खान साहब जब अदालत में अगले दिन आए हैं, बीबी बुशरा भी आई है, वो इनकी बहनों से खान साहब मिन्नतें करते रहे, मेरी बाजी को मिल लो, मेरी बाजी से सलाम कर लो। उसने कहा परे हट, तू कौन है?
वो तो उन्होंने फैमिली अफेयर, वो अपना सारा दिन आते हैं जेलों में, मजे करते हैं, देसी मुर्गियां खाते हैं, बकरे की रानें खाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं। वो तो इस तरह इस तरह हनीमून पर चल रहा है भाई काम। तो आपकी स्टेट तो इतनी मजबूर है। मैं बल्कि आपकी स्टेट को ये मशवरा देना चाहूंगा, अगर इस तरह आपने लूले लंगड़े होकर स्टेट चलानी है तो चाबियां इसको दो भाई। खान साहब को तो उस्मान बुजदार आए वापस, पिंकी पीर नहीं आए, और दूसरी वो एक और खान ये आए अपना चलाएं, छह महीने नहीं निकाल सकेंगे ये, छह महीने नहीं निकाल सकेंगे। इनके पास सबसे बड़ी बात ये जो टेक्नोक्रेट टीम थी इनके पास, उसका सबसे बड़ा हेड असद उमर था, इकोनॉमिस्ट जो था, तीन महीने नहीं निकले उससे।
सर हम्म।
दूसरा सबसे बड़ा इनका जो पटाखा था वो उस्मान बुजदार था। एक पटाखा आजकल केपीके में चल रहा है। तो छह महीने उसके बाद देखें टीम भी तो देखें ना इनकी, असद उमर साहब थे, मुराद सईद साहब थे, इतने इतने बड़े फिलासफर ये इनके पास थे, जुल्फी बुखारी साहब, उनसे बड़ा इकोनॉमिस्ट कौन होगा? दे इनको चाबियां pakistan के महीने छह निकलेंगे। चले तो ये भी
सर ये तो करके देख चुके हैं, लेकिन सर ये तो अभी इस इंतजार में, ये गवर्नमेंट तो इस इंतजार में है कि Bharat में नई गवर्नमेंट आ जाए तो ये ट्रेड करेंगे, लेकिन वहां से तो बड़ा ठंडा ठार किस्म का जवाब आ रहा है।
देखें ट्रेड, देखें ट्रेड आपकी जरूरत है, Bharat की जरूरत नहीं।
हम्म।
वो पहले ही तरक्कियों पे हैं, वो पहले ही रीजनल पावर बन चुके हैं, आपसे सौ साल आगे हैं, आपकी सोचों से वो बहुत आगे जा चुके हैं। बहुत आप अभी तक जिहाद से ही नहीं निकल पा रहे। आपका सबसे बड़ा अलमिया तो ये है कि आप अपने इस्लाम का चूरन बेचते हैं लोगों को कंट्रोल करने के, आप इस इस स्टेज से आगे नहीं जा पा रहे। चलें ठीक ठीक, इस्लाम इंग्लिश में सिखा दो यार इनको, ट्वीट तो कोई पढ़ नहीं सकता, कोई दो फिक्रे इंग्लिश में लिख नहीं सकता। और जितने पॉलिसी मेकर हैं सबके बच्चे लंदन पढ़ रहे हैं, टोरंटो पढ़ रहे हैं। अभी मैं पांच मिनट पहले मुझे किसी ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा टोरंटो तो आधा टोरंटो खरीद लिया आपके हाजिर सर्विस सरकारी ब्यूरोक्रेट्स ने, रिटायर्ड नहीं, हाजिर सर्विस ब्यूरोक्रेट और जजों के बच्चे सब बैठे हैं टोरंटो, और मिलियंस मिलियंस की प्रॉपर्टियां कैश पे खरीद रहे हैं, मिलियंस।
बिल्कुल। सर यहाँ तो बस जिहाद जिहाद ही सिखाते रहते हैं, लेकिन सर आपकी वो बात भी सही साबित हुई, वो दुबई लीक्स वाले वो तो 24 आवर्स में वो खबर गायब हो गई।
पता मुझे तो भाई किसी ने तकलीफ ही नहीं की कि उसको कोई डिनाई करे, किसी ने तकलीफ ही नहीं की कि इसके ऊपर पहले एक झूठा मूठा कमीशन बना दिया जाता था, हम इस पे कमीशन बना दिया। कोई एक आध वजीर जो है वो आके कह देता है हम कानून को हाथ में नहीं लेने देंगे, इनको पकड़कर करार वाकई सजा दी जाएगी। किसी ने वो भी तकलीफ नहीं की। उसकी वजह यह है आरजू, आप ना सिर्फ मुआशी तौर पर बैंकरप्ट हो चुके हैं, आप अखलाकी तौर पर भी बैंकरप्ट हो चुके हैं। आपकी सोसाइटी के हालात इतने खराब हैं कि शरीफ आदमी को लड़की का रिश्ता को नहीं देता भैया वहां पे। कहते यार ये तो बेवकूफ है, तो ये बहुत शरीफ है यार, इसको कहाँ लेना है, ये तो लड़की भूखी मर जाएगी यहाँ पे। तो ये तरह हकीकत आरज़ू, ये अब कुछ समझ नहीं आ रही कि अब आप कहाँ जाएंगे, आपकी आप पस्तियों की नई से नई गहराइयां ढूंढते फिर रहे हैं, आपको कोई पता नहीं कौन चला, मैं पता नहीं चला चला कौन रहा है आपको, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि लोग मायूस होते जा रहे हैं। मेरे जैसे लोग जो बाहर बैठे हैं, जो पहले सोचते थे कि शायद काजी फायज ईसा साहब आएंगे, आसिम मुनीर साहब आएंगे, इनके किरदार दूसरे लोगों से ठीक हैं, कुछ ठीक हो। लेकिन आज आज की जुडिशरी के कपड़े तो नवाज शरीफ साहब ने भी उतारे। उन्होंने जलसे में कहा जब दोबारा वो सदर बने हैं, एक तो ये कि उनके जलसे के अंदर सारे सत्तर सत्तर साल के सियासतदान बैठे हुए थे जिनको ट्वीट के स्पेलिंग ही नहीं आते, तो लेकिन ये कि उन्होंने कहा है कि भाई नकवी साहब ने बहुत लूटा, वो जो जज थे सुप्रीम कोर्ट के, वो रिजाइन दे के घर चले गए, एंजॉय कर रहे हैं अपनी प्रॉपर्टियां वो।
हम्म।
उन्होंने एजाजुल हसन साहब के बारे में भी कहा कि इनको क्यों नहीं पकड़ा जा रहा, फिर उन्होंने कहा कि साकिब निसार की मेरे पास वीडियो मौजूद है, उसको क्यों नहीं पकड़ा जा रहा। फिर वो एक जज साहब मेरे भी वाकफकार थे, वो बेचारे वो फौत हो चुके कोरोना पीरियड में, जिनके बारे में वीडियो भी थी उनकी, मेरे भाईजान, मेरे बड़े भाई के क्लासमेट थे वो, अरशद मलिक साहब, उनके बारे में भी जिक्र उन्होंने किया, लेकिन कोई पूछने वाला ही नहीं, कोई सजा जजा ही नहीं।
सर आपकी जो स्टेटमेंट थी कि मोदी जी जैसा लीडर चाहिए, वो इंडियन मीडिया ने बहुत उठाई है, बहुत जगह पर आपकी वो बात की गई।
मैं इतना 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 रिस्पॉन्ड आया, मैं इतना इस चीज पे आप सोच नहीं सकते आरज़ू, मेरे लिए I am so proud कि मुझे इतना प्यार और मोहब्बत, बड़े मैसेज आए भारत से मुझे, बड़े मैसेज, और मैंने उसमें खैर मैंने कोई एग्जैजुरेशन नहीं की, मैंने उसको फैक्ट कहा था।
hmm.
भारत की तरक्की के लिए मोदी साहब का होना बहुत जरूरी है, नंबर वन। दूसरा, जहां देखें इस प्रोसेस को मैंने बड़ा भारत को बड़ा क्लोजली मॉनिटर करता हूं चीजों में, मैं I am very much, मेरा प्यार मोहब्बत बहुत है, तो उसमें आरज़ू देखें प्रोसेस तो बड़े अरसे से शुरू है, ऐसे बात नहीं है, लोगों को उनको भी क्रेडिट देना चाहिए। जिस तरह मैं हमेशा कहता हूं कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की बुनियादें जो थी वो नेहरू साहब ने रखी थी, मौलाना आजाद ने रखी थी, वो तो बहुत पुरानी बात फिफ्टीज की। मनमोहन सिंह, मोरारजी देसाई, वाजपेयी, इन लो, लोगों के किरदार थे, किरदार थे इनके, नेशनलिस्ट थे वो भी, ऐसी बात नहीं है, उनके अंदर भी नेशनलिज्म था, लेकिन उसको क्लोजिंग दी है मोदी साहब। कल मैं एक जगह पे बैठा था, तो मैं अक्सर दो चीजें आज बताना चाहूंगा कि जयशंकर साहब ने भी जो कल जिसमें किया तो वो सूरत के अंदर गुजरात में थे, तो मैं कल कुछ कुछ गुजराती दोस्तों में बैठा हुआ था, मैं अक्सर पहला क्वेश्चन उनसे ये करता हूं कि मुझे ये बताओ गुजरात के मतलब क्या है, गुजरात क्या है। तो वो अक्सर मैं ये मैं कहता हूँ the land where the Gujar and Jats live together, क्योंकि मैं खुद जाट हूं, तो Gujars and Jats live together, that is called Gujarat. तो मैं उनको फिर दूसरी चीजें जो बताता हूँ खासकर इस हवाले से कि Gujar, I am huge fan of Gujarat. एक तो सूरज सूरत गुजरात था जब सबसे पहले ब्रिटिश आए थे, एक तो उसकी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस। दूसरा गांधी साहब वहां से थे, हमारे जिन्ना जो थे वो वहां से थे, गुजराती थे। फिर मोदी साहब गुजराती, मैं अम, अ, दूसरा अडानी और अंबानी वो गुजराती। मैं am very much inspired, very intelligent people, very determined, very determined leadership. मैं मैं हैरान हूँ।
लेकिन सर आपने तो ये कहा कि pakistan को मोदी मोदी जी जैसा लीडर चाहिए, लेकिन वो इमरान खान साहब तो कहते थे कि जब तक मोदी जी हैं जब तक बात ही नहीं हो सकती Bharat से।
देखें जो कल डॉक्टर जयशंकर साहब ने भी Bharat इकोनॉमिक राइजिंग के अंदर जो स्पीच दी, उन्होंने भी मेंशन किया कि pakistan India के हालात को डिग्रेड किया था मुर्शिद पाक ने 2019 में। उनकी बात ऐसे ही है, बिल्कुल ठीक कहा उन्होंने। लेकिन देखें इस वक्त आपके pakistan के अंदर ये फैशन बन चुका है कि हर सियासतदान जो उठता है मिसाल Bharat की देता है। ये इसमें कुछ मौलाना फजलुर रहमान ने अगले दिन मिसाल दी है Bharat की तरक्की की, लेकिन करके दिखाओ वैसे जिस तरह वो नेशनलिस्ट है। देखें नेशनलिज्म, मोदी साहब का करेक्टर देखें, नेशनलिज्म देखें, उसके अंदर लोगों ने हिम्मत की, इसमें कोई शक नहीं, तालीम उन्होंने हासिल की, लेकिन नेशनलिज्म दिया उन्होंने lower middle class, middle class, lower middle class को, Bharat को उन्होंने एक तो लफ्ज Bharat प्रमोट किया उन्होंने, और फिर उसके बाद उन्होंने नेशनलिज्म दिया है। आ, इसकी कोई मिसाल है। और मैं मेरी मैं भी यही कहता हूँ, pakistan कोई भी कंट्री, नेशंस ओनली थ्राइव और और राइज विद नेशनलिज्म। जब जब तक आपके अंदर प्राइड नहीं होगी कि मैं अपने खित्ते को आगे लेके चलूंगा, उस वक्त उस वक्त तक आप तरक्की नहीं कर पाएंगे। हमारा अलमिया यही है कि हमारे अंदर नेशनलिज्म नहीं है, हमें पता ही नहीं है हम हैं कौन। मैंने जिस तरह हमेशा कहता हूं आपको आइडेंटिटी क्राइसिस है, सुबह उठते हैं तो अब्दाली और गौरी के रिश्तेदार बन जाते हैं, शाम को आप अरबों के रिश्तेदार बन जाते हैं।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और इनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। तो सबसे पहले बात करें Bharat और ईरान के बीच में हुई डील के बारे में, जिससे अमेरिका बहादुर काफी ज्यादा चिढ़ गया, पर Bharat के विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब ने अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब दिया। और दूसरी ओर आपने देखा Sajid Tarar साहब ने खुद कबूला कि Bharat pakistan से कम से कम सौ साल आगे है और ट्रेड की जरूरत pakistan को है, ना कि Bharat को। और आपने देखा इन दोनों ने बात की हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में, उनके करेक्टर के बारे में। और जैसे कि हम देख रहे हैं पिछले कई दिनों से कुछ पाकिस्तानी और खासकर pakistani मंत्री पार्लियामेंट में खड़े होकर Bharat के प्रधानमंत्री और Bharat की तारीफ कर रहे हैं। वैसे ही Sajid Tarar साहब ने बोला कि प्रधानमंत्री मोदी ने Bharat को नेशनलिज्म दिया, यानी कि देशभक्ति और राष्ट्रवाद दिया है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट मजेदार और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.